So hi guys, Kotlin series के इस वीडियो में आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं, वो है Null Safety, कि किस तरह से कॉटलिन में हम Null Safety यूज़ करते हैं। सो, अगर आप जावा या कोई दूसरे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से आते हैं तो one of the most common exception जो आपने फेस किया होगा कभी ना कभी वो है null pointer exception. So null pointer exception क्या होता है? अगर in the mean run time जब आपका कोड रन हो रहा है उस वक्त अगर किसी वेरिएबल या कोई फील्ड का वैल्यू अगर नल आ जाता है और आप उसके ऊपर कुछ ऑपरेशन कर रहे हो, फॉर एग्जांपल मैं दो नंबर को ऐड करने की कोशिश कर रहा हूँ और उनमें से एक नंबर जो है उसके पास कोई वैल्यू ही नहीं है, उसका वैल्यू नल है, तो एट that time compiler जो है वो क्या थ्रो कर देगा, नल पॉइंटर एक्सेप्शन थ्रो कर देगा। तो अगर आपके कोड को स्मूथली रन होना है तो मोस्टली नीड क्या होती है कि नल पॉइंटर एक्सेप्शन जो है वो ना आए। ओके, तो Kotlin being a null safe language, एक एडवांस लैंग्वेज होने के चलते वो Null Safety प्रोवाइड करता है। यानी अगर आप कोई ऑपरेशन, अगर आपको पहले ही लग रहा है कि ये वैल्यू नल हो सकती है तो आप उसे नलेबल डिक्लेयर कर सकते हो, और अगर वो नलेबल फील्ड है तो एवरी टाइम ऑपरेशन होने से पहले हम कुछ ऑपरेटर के थ्रू चेक कर सकते हैं कि वो नल है या नहीं है। सो, पूरा कॉन्सेप्ट इन डिटेल में समझने वाले हैं। So without any delay let's start. So पहले हम हमारा मेन फंक्शन डिफाइन करते हैं। मेन टैब, हमें हमारा मेन फंक्शन मिल गया है। पूरा लिखने के बेटर है कि आप मेन लिखो और टैब प्रेस कर दो तो ये ऑटोमेटिकली सारा का सारा मेन का जो पूरा प्रोटोटाइपिंग है वो बन के आ जाता है। नाउ सबसे पहले तो हम एक नॉर्मल स्ट्रिंग देखते हैं। तो var s is equals to type दे देता हूँ मैं of type string is equals to, मैंने इससे कुछ भी नाम दे दिया सी एस। ओके, तो यहाँ पे ये एस जो है ये क्या है, एक स्ट्रिंग टाइप का मेरा एक वेरिएबल है, राइट। तो अब नाउ जस्ट इन केस मान लेते हैं मेरे पास एक और वेरिएबल है वेर एस टी आर। ओके, ये भी मुझे पता है कि स्ट्रिंग टाइप का ही होने वाला है, बट इनिशियली स्टार्टिंग में मान लेते हैं कि मेरे पास, मतलब मुझे पता नहीं है कि मुझे उसका क्या वैल्यू देना है, मतलब हो सकता है ये प्रोग्राम जब आगे चले तब उसका वैल्यू जो है कुछ डिसाइड हो। तो इनिशियली मैं चाहता हूँ कि उसके अंदर कोई भी वैल्यू ना रहे, मैं कोई डमी वैल्यू दे के रखना नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि उसमें कोई भी वैल्यू ना हो, वो एम्प्टी हो। तो मैं उसको सिंपली क्या असाइन कर दूँगा, नल। बट जैसे ही आप नल असाइन करोगे वैसे ही यहाँ पे एक चीज़ आ जाएगा कि null can not be given to a not null type string. तो इस एरर का मतलब क्या है कि अगर सी आपने अपने वेरिएबल का डेटा टाइप लिखा है स्ट्रिंग और ये नॉट नलेबल है, जैसे ऊपर वाला आप देखिए एस को आप पूरे पूरे फाइल में कहीं भी एक्सेस करो उसके अंदर कुछ भी नॉट नल का चेक लगाने की नीड नहीं है क्योंकि वो नॉट नलेबल है। नॉन नलेबल यानी क्या, वो कभी नल नहीं हो सकता, हमेशा उसके पास एक वैल्यू होगा।
सो अगर आपको डाउट है कि आपके वेरिएबल जो है उसके अंदर नल वैल्यू आ सकती है या आप इनिशियली नल देना चाहते हो, तो इन दैट केस आपको अपने डेटा टाइप के आगे एक क्वेश्चन मार्क लगा के उसे बताना होगा, कॉटलिन कंपाइलर को बताना होगा कि भाई मेरा ये जो वेरिएबल है ये नलेबल है, यानी इसके अंदर स्ट्रिंग टाइप का तो डेटा रहेगा पर साथ में ये कभी नल भी हो सकता है। तो इसलिए whenever you want to define a nullable variable आपको हमेशा उसके डेटा टाइप के आगे एक ऐसा क्वेश्चन मार्क लगाना पड़ेगा। जैसे आपने क्वेश्चन मार्क लगाया, नल के नीचे जो एरर आ रहा था वो हट गया। तो इससे कंपाइलर क्या समझा कि हाँ एस टी आर एक वेरिएबल है स्ट्रिंग टाइप का, पर साथ में ये नल भी वैल्यू रख सकता है, नलेबल है वो। ओके, तो जब कंपाइलर को ये पता चला कि हाँ एस टी आर जो है वो नलेबल टाइप का है, तो अब आप एस टी आर के ऊपर कुछ भी ऑपरेशन करो वो हमेशा चेक करेगा कि वो नॉट नल होना चाहिए, यानी वो नल नहीं होना चाहिए। ऐसा वो क्यों करेगा? ऐसा वो इसलिए करेगा ताकि नल पॉइंटर एक्सेप्शन ना आए। ओके, तो अभी सी, अभी अगर मैं यहाँ पर प्रिंट एल एन एस एस लिखा और उसके बाद में डॉट लिखा, तो कितने सारे स्ट्रिंग के बाय डिफाइंड जो प्री डिफाइंड फंक्शन है वो सब हमें दिख रहे हैं, राइट। तो मैं यहाँ पे जैसे मैंने लास्ट वीडियो में इस पैलिंड्रोम बनाया था, मैंने उससे लगा दिया। ओके, तो ये तो नॉर्मल था। तो एस जो था, एस वाला जो वेरिएबल था हमारा वो नॉट नलेबल टाइप का था, बराबर, मतलब वो नलेबल नहीं था, उस उसमें कभी नल आने के चांसेस ही नहीं थे, बराबर। तो नॉर्मली हमने डॉट लगाया और हमें जैसे उसके स्ट्रिंग के एक्सटेंशन फंक्शन या स्ट्रिंग के जो भी फंक्शन है वो दिखे तो हमने उसे यूज़ कर लिया। लेकिन यही चीज़ अगर मैं एस टी आर पे करना चाहूँ तो पहले देखते हैं, प्रिंट एल एन लगा लेते हैं और सी, अब मैं एस टी आर, अब इसी एस टी आर पे मैं जैसे डॉट लगाऊंगा तो अगेन मुझे सेम सेट ऑफ चीज़ें जो है वो मिल रही है। ओके, लेकिन अब जब मैंने इसे फंक्शन पे लगाया तो यहाँ पे डॉट देखो, डॉट के पहले मुझे एक एरर आ रहा है। अब उस एरर में क्या कहा जा रहा है, सी ओनली सेफ और non null asserted calls are allowed on a nullable receive of type string nullable. Okay, तो अब यहाँ पे ये सेफ कॉल क्या है, असर्टेड क्या है, ये सब हम देखने वाले हैं। तो बेसिकली ये एरर आ क्यों रहा है? एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि कंपाइलर आपको बोल रहा है कि एस टी आर जो है वो एक नलेबल टाइप का वेरिएबल है। ओके, मतलब उसके अंदर नल वैल्यू भी हो सकती है। तो जब आप इसे प्रिंट करवा रहे हो तो सी ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं कुछ रिजल्ट या कोई ऑपरेशन करूँगा, जैसे मैं यहाँ पे चेक करना चाहता हूँ कि एस टी आर पैलिंड्रोम है या नहीं, तो अगर मुझे ये चेक करना है तो आई नीड टू इंश्योर कि ये नल ना हो, क्योंकि अगर ये नल रहा तो ऑब्वियस सी बात है नल पॉइंटर एक्सेप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर नल ना हो इसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें कुछ ऑपरेटर्स, कुछ चीज़ों को यूज़ करना पड़ेगा, हमें चेक करना पड़ेगा कि ये नल है या नहीं। तो अलग अलग तरीके हैं। यहाँ यहाँ हमें ऑप्शन में दिखा रहा है सराउंड विथ नल चेक, ये एक तरीका है। तो हमने यहाँ पे क्या किया, हमने इफ़ कंडीशन लगाया कि एस टी आर अगर नल नहीं है तो प्रिंट करो। तो एक टाइप में हम चेक कर रहे हैं कि भाई S T R not null है तो ही प्रिंट हो, एल्स प्रिंट ना हो। ओके, तो यहाँ पे बेसिकली ये हम क्यों किए, ये Kotlin कंपाइलर ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि वो वेरीफाई करना चाहता है, वो इंश्योर करना चाहता है कि एस टी आर की वैल्यू नल ना हो ताकि नल पॉइंटर एक्सेप्शन ना आए, क्योंकि नल पॉइंटर एक्सेप्शन एक बहुत कॉमनली अकर अकरिंग एक्सेप्शन है। तो इसे बचाने के लिए Kotlin जो है उसने कुछ स्कीमा डिज़ाइन किया हुआ है, that is why it is called null safe language. तो एक तो नॉर्मल था इफ़ कंडीशन लगा के चेक करने वाला वे। ओके, सो अगर आपको कोई भी डाउट है कि अब मेरा वैल्यू के अंदर जो है नल वैल्यू आ सकता है या आप खुद चाहते हो कि कभी वो नल हो, तो इन दैट केस आपको जब भी, भी उस वैल्यू को आप डिक्लेयर करोगे, उस वेरिएबल को आप डिक्लेयर करोगे, तब आपको उसके डेटा टाइप के आगे क्या बताना है कि वो नलेबल है। यहाँ मैंने स्ट्रिंग के लिए लिखा है, ऐसे ही बाकी इंटीजर, डबल, फ्लोट, अगर किसी भी केस में अगर आपको लगता है कि वेरिएबल के अंदर जो वैल्यू होगा वो नल हो सकता है, तो आपको बस उसके डेटा टाइप के आगे एक क्वेश्चन मार्क लगाना है। तो एक बार आपने एक क्वेश्चन मार्क लगाया तो कंपाइलर एवरी टाइम जब भी आप अपने पूरे कोड में उस वेरिएबल को यूज़ करोगे, वो हर बार आपको मेक श्योर करेगा कि वो वैल्यू नल ना हो तभी उसके ऊपर ऑपरेशन हो, एल्स ना हो। तो अब ये वैल्यू नल ना हो तो यहाँ पे मैंने एक चीज़ दिखाया कि हाँ ये इफ़ कंडीशन लगा के हम चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे इफ़ कंडीशन लगा के हमने देखा कि हाँ एस टी आर नल नहीं है तो ये ऑपरेशन हो, प्रिंट हो। बट सिर्फ इफ़ लगाना ये थोड़ा ट्रेडिशनल प्रैक्टिस है। अभी हमारे पास कुछ और एडिशनल ऐसे ऑपरेटर्स हैं जिसके मदद से हम ये चीज़ हैंडल कर सकते हैं। ये भी एक तरीका है, यहाँ पर भी हम चेक कर रहे हैं, बट इतना सब कुछ लिखने तक की हमें नीड नहीं है, बार बार कंडीशन लगाने की नीड नहीं है। हमारे पास डिफरेंट अप्रोचेस है, डिफरेंट तरीके हैं जिससे कि हम नल पॉइंटर एक्सेप्शन को अवॉइड कर सके। वेरियस ऑपरेटर्स हैं हमारे पास, तो सबके सबके बारे में इन डिटेल हम अभी देखने वाले हैं। सो, एक तरीका तो इफ़ कंडीशन लगा कर ही देखना है अगर नल पॉइंटर एक्सेप्शन ना आए इसके लिए, जो कि हमने यहाँ पे किया हुआ है कि if S T R is not null, अगर वो नल नहीं है तो आपको जो भी ऑपरेशन करना है वो आप इफ़ वाले पार्ट के अंदर लिख सकते हो। और यहाँ पर आपको जो नलेबल वेरिएबल है उसके ऊपर कुछ भी एडिशनल ऑपरेटर वगैरह लगाने की नीड नहीं है। सो ये तो एक तरीका था। अब हम जो बाकी ऑपरेटर्स हैं उन्हें भी एक्सप्लोर करते हैं। तो अब मैंने इस पार्ट को कमेंट किया है क्योंकि हम सेम चीज़ को अगेन प्रिंट कराने वाले हैं। तो प्रिंट एलन, और अब मैं यहाँ पे same S T R dot is palindrome जो है उसे कॉल करूँगा। S T R dot is palindrome function को मैंने कॉल किया। सेम चीज़ ये मुझे यहाँ कह रहा है, लेकिन अभी मैं सेफ कॉल ऑपरेटर की बात करूँगा। तो इस बार मैं इफ़ कंडीशन लगा के चेक नहीं कर रहा हूँ, आप चाहो तो वो भी कर सकते हो। अब हम सेफ कॉल देखते हैं। अब सेफ कॉल ऑपरेटर क्या होता है? सेफ कॉल जो है वो बेसिकली क्या चेक करेगा, see S T R question mark dot safe call क्या कह रहा है कि अगर एस टी आर नल है तो आप सिंपली नल प्रिंट कर दो, एक्सेप्शन मत थ्रो करो, एरर मत थ्रो करो, उसके बदले में आप क्या कर दो, नल रिटर्न कर दो। ओके, समझ में आया? सो इफ़ द वेरिएबल जिसके ऊपर हम सेफ कॉल लगा रहे हैं, इफ़ इट इज़ नल तो आप सीधा नल ही दे दो, एल्स आप जो भी जो भी उसका वैल्यू है उसके साथ जो ऑपरेशन करना है वो करो। इफ़ इट इज़ नल तो आपको सिंपली क्या दे देना है, नल दे देना है। ओके, तो लेट्स सी एक बार इसको रन करके।
सी यहाँ पे रिजल्ट में भी हमें आ चुका है, क्या आ रहा है, नल आ रहा है। हमने प्रिंट एल दिया था S T R dot is palindrome safe call के साथ। तो सेफ कॉल ने क्या किया, सबसे पहले चेक किया कि क्या एस टी आर नल है। तो क्योंकि एस टी आर नल है तो उसने सिंपली क्या कर दे दिया, नल रिटर्न कर दिया। तो क्योंकि प्रिंट एल था तो नल प्रिंट हो गया। ओके, अब अगर एस टी आर नल नहीं होता, सो मान लेते हैं एस टी आर के जगह मैं कुछ और रख देता हूँ, से A B C anything. Okay, so अब A B C is not a palindrome, बराबर। तो ऑब्वियस सी बात है, अब जब वो नल नहीं है, S T R is not null, तो एस टी आर नल नहीं है तो उसके ऊपर आगे जो भी आपने फंक्शन दिया है या जो भी ऑपरेशन दिया है वो काम करना चाहिए। तो let's check this, see false आया। फॉल्स क्यों आया? क्योंकि A B C is not a palindrome. Okay, तो आई होप आपको सेफ कॉल ऑपरेटर समझ में आया होगा। तो safe call is simple terms कि वो चेक करेगा अगर वेरिएबल नल है तो सिंपली नल रिटर्न कर देगा, अगर नल नहीं है तो उसके ऊपर जो भी ऑपरेशन है वो परफॉर्म करेगा। Okay, now next operator is Elvis operator. So now Elvis operator में आगे बढ़ने से पहले मैं जो चेंजेस किए थे उन्हें मैं हटा देता हूँ। अब एस टी आर जो कि नलेबल वाला वेरिएबल है उसको मैं अभी एक्चुअली में नल असाइन कर देता हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि मैं, मेरे पास एक वेरिएबल है से लेन नाम का, उसके अंदर मैं लेंथ स्टोर करना चाहता हूँ, किसका, एस टी आर का। तो मैं एस टी आर जो कि स्ट्रिंग है, नलेबल स्ट्रिंग है, उसका लेंथ उसके अंदर स्टोर कर दूंगा। तो ऑब्वियस सी बात है, अगेन ये मुझे क्या कह रहा है कि नलेबल टाइप है तो मुझे सेफ कॉल देना होगा। तो in this way Kotlin compiler हमेशा चेक रखता है कि आप अपने नलेबल डेटा टाइप्स को हैंडल करो ताकि नल पॉइंटर एक्सेप्शन ना आए। तो एस टी आर डॉट लेंथ मुझे क्या करेगा, नल सॉरी जो लेंथ है एस टी आर का वो रिटर्न करेगा। बट क्योंकि ये नल भी हो सकता है, S T R is a nullable type, तो इसका लेंथ मतलब ऑब्वियस सी बात है अगर नल होगा तो लेंथ कहाँ से आएगा। तो अगर एस टी आर जो है वो नल है तो उसका लेंथ तो मुझे मिलेगा नहीं, अगर नल नहीं है तो सेफ कॉल है तो लेंथ मिल जाएगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि अगर नल है तो in that case length len जो वेरिएबल है उसके अंदर नल ना जाके कुछ डिफ़ॉल्ट वैल्यू जाए, तो इन दैट केस मैं एल्विस ऑपरेटर का यूज़ करूँगा। एल्विस ऑपरेटर बिल्कुल सेफ कॉल जैसा ही है, बस सेफ कॉल में आपको क्वेश्चन मार्क डॉट है, एल्विस में क्वेश्चन मार्क कोलन होता है। तो मैं यहाँ पे क्वेश्चन मार्क कोलन ज़ीरो लगा दूंगा। तो अब ये क्या फंक्शन करेगा, ये पहले तो देखो एस टी आर अगर नल है तो ऑब्वियस सी बात है डॉट लेंथ तो कॉल ही नहीं होने वाला। तो एल्विस ऑपरेटर क्या करेगा कि अगर एस टी आर नल है तो उसके जगह पे वो क्या करेगा, ज़ीरो असाइन कर देगा। And if S T R is not null तो वो अपना जो डॉट लेंथ है वो निकाल के लेंथ को असाइन कर देगा। So let's print and check, length और यहाँ कोलन और यहाँ पे हम हमारा लेन वैल्यू दे देंगे। Let's run it. See length की जगह क्या आया, ज़ीरो आया, नल नहीं आया। अगर मैं एल्विस ऑपरेटर नहीं दूँ, ओके, मैं एल्विस ऑपरेटर नया दे के अगर इसको रन करूँ तो इन दैट केस मुझे लेंथ के लेंथ की जगह क्या मिलेगा, नल मिलेगा। क्यों? क्योंकि सेफ कॉल का काम ही वही है। सेफ कॉल क्या कहता है कि अगर वैल्यू नल है तो सिंपली नल रिटर्न कर दो, तो इन दैट केस क्या रिटर्न हो जाएगा, नल रिटर्न हो जाएगा, डॉट लेंथ कैलकुलेट भी नहीं होने वाला है। ओके, लेकिन जब मैंने एल्विस ऑपरेटर लगाया तो एल्विस ऑपरेटर के थ्रू मैं क्या कह रहा हूँ कि अगर इसका वैल्यू नल आ रहा है, एस टी आर नल है, तो सीधा नल रिटर्न मत करो, उसके जगह पे मैं जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे रहा हूँ क्वेश्चन कोलन के बाद में वो असाइन करो, तो उसके जगह पे क्या जाएगा, ज़ीरो जाएगा। सो इन दिस केस अगर आपको अपने इसमें अपने पूरे कोड में अगर कहीं नल आ रहा है तो उसके जगह में आपको कुछ डिफ़ॉल्ट वैल्यू अगर असाइन करना है तो इन दैट केस आप एल्विस ऑपरेटर का यूज़ कर सकते हो। ओके, सो आई होप ये समझा होगा। अब एक बार एस टी आर के जगह कुछ ढंग का स्ट्रिंग दे के भी देख लेते हैं, A B C X Y Z and let's check, length six आनी चाहिए या तो जब एस टी आर की वैल्यू नल नहीं है तो लेंथ कैलकुलेट प्रॉपरली हो रहा है। तो अभी तक हमने सेफ कॉल और एल्विस ऑपरेटर देख लिया है। अब हम एक लास्ट ऑपरेटर देखने वाले हैं, it's not null assertion operator. तो असर्शन, असर्शन से मतलब क्या होता है कि हाँ आप असर्ट कर रहे हो, आप मतलब वेरीफाई कर रहे हो कि नहीं ऐसा ही होना चाहिए। ओके, तो ये ऑपरेटर थोड़ा अलग है बाकी दोनों से। सो मान लेते हैं पहले हम हमारे यहाँ पे चेंजेस करने होंगे, जो हमने यहाँ पे वैल्यू दी है उसके जगह पे हम नल दे देते हैं। ओके, सो अब मैं सेम वही करूँगा, प्रिंट एल एन करूँगा, एस टी आर डॉट लेंथ या कुछ भी आपको देना है वो दे दो। लेकिन अब, अब यहाँ पे हमारे पास सी मोर एक्शंस में ये सारी चीज़ें आपको दिख जाएंगी। यहाँ पर जो सारे ऑपरेटर्स हैं इन्हें आपको मैनुअली याद रखने तक की नीड नहीं है, जितनी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। लेट, लेट किस काम के लिए होता है वो हम आगे एक और वीडियो में देखने वाले हैं। लेट बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, लैम्बडा फंक्शंस में ये आएगा। ये आपको पूरा एक स्कोप देता है। अगर आपका वेरिएबल नॉट नल, मतलब आपको इंश्योर करना है कि वैल्यू नल नहीं है और फिर वो एक सेट ऑफ ऑपरेशन करना है, तो इन दैट केस हम लेट का इस्तेमाल करते हैं। ओके, सो अभी हम जिस ऑपरेटर के बारे में देख रहे हैं वो है नॉट नल असर्शन। सो यहाँ पे मैंने नॉट नल असर्शन दे दिया। नॉट नल असर्शन आपको सिंपली दो एक्सक्लेमेशन मार्क्स देने हैं। तो यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं कि नहीं, मैं बोल रहा हूँ कि ये नॉट नल नहीं होगा। ओके, आई एम टेलिंग कि हाँ, मैं जो हंड्रेड एंड वन परसेंट गारंटी के साथ मैं बोल रहा हूँ कि नॉट नल है, मतलब एस टी आर जो है वो नल नहीं है। मतलब यहाँ पे आप कोई चेक वेक नहीं कर रहे हो कि नल है तो ऐसा करना, नॉट नल नहीं है तो ऐसा करना, नहीं। आई एम लाइक कि नहीं, ये नल नहीं है, मैं असर्ट कर रहा हूँ, मैं कंफर्मेशन दे रहा हूँ। ओके, तो इस केस में अगर, अगर सी अगर नल नहीं है तो जो ऑपरेशन है वो हो जाएगा, और अगर नल है, अगर नल है तो in that case error throw होगा, नल पॉइंटर एक्सेप्शन थ्रो हो जाएगा।
ओके, तो इसलिए ये ऑपरेटर को यूज़ करने से पहले आपको 101% श्योरिटी होनी चाहिए कि आपका वैल्यू जो है वो at that moment of time null नहीं होने वाला है। Okay, so let's run and check. S T R as of now null है, तो कायदे से ये हमें क्या देना चाहिए, एरर देना चाहिए। और यहाँ एरर इसने थ्रो कर दिया exception in thread main Java dot lang null pointer exception, क्योंकि एस टी आर जो है वो नल था। ओके, तो सेफ कॉल और इसमें वही फ़र्क है, दोनों ही मोस्टली कुछ करते नहीं है। ओके, ऑलमोस्ट सेम है। तो एस बट सेफ कॉल में वो एरर नहीं थ्रो करता है, वो नल दे देता है। लेकिन ये जो नॉट नल असर्शन है, क्योंकि आप यहाँ असर्ट कर रहे हो, आप वेरीफाई कर रहे हो, आप कंफर्म कर रहे हो कि ये नल नहीं होना चाहिए। ओके, तो ये ऑटोमेटिकली क्या कर देता है, एरर थ्रो कर देता है। अब अगर मैं यहाँ पर कोई स्ट्रिंग दे दूँ एंड अब हम इसे रन करें तो ये नहीं होगा, क्योंकि अब आपने असर्शन डाला है कि हाँ नल नहीं होना चाहिए, नल नहीं है तो उसका लेंथ जो है वो प्रिंट हो जाएगा। ओके, सो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी ना। एक बार शॉर्टली हम लेट फंक्शन भी देख लेते हैं, उसके पहले मैं इसे नल कर देना चाहूँगा। सो हम सेम चीज़ करते हैं प्रिंट स्टेटमेंट में प्रिंट एल एन, और यहाँ पर हम लगाएंगे S T R dot length. तो यहाँ पे S T R being null, okay, so already हमने यहाँ नॉट नल असर्शन दे दिया है, इसे हम हटाते हैं। सी बेसिकली वहाँ पहले से नॉट नल लग चुका था, तो बाद में ये कंसिडर कर रहा था कि हाँ ये नल नहीं ही होगा। ओके, तो इसलिए उसको कमेंट करना पड़ा, तो इसने कंसिडर करना शुरू किया कि ये वैल्यू नल हो सकती है। सो, अभी तो क्योंकि ये यहाँ पे नल दिखा रहा है तो यहाँ पे हम मोर एक्शंस में जाते हैं, हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है रैप विथ लेट। तो इसने यहाँ पे क्या किया है बेसिकली, सी पहले उसने S T R question mark dot से यहाँ पे चेक कर रहा है कि नल है या नहीं। अगर नल नहीं है ओके तो लेट आएगा। सेफ कॉल के थ्रू यहाँ पे चेक हुआ और यहाँ पे लेट फंक्शन दिया। तो लेट फंक्शन के अंदर ये लेट जो है ये एक लोकल स्कोप क्रिएट करता है। सी ये जो पैरेंथेसिस है, ये जो सॉरी कर्ली ब्रेसेस जो है, इस कर्ली ब्रेसेस के अंदर आपको जितना भी ऑपरेशन करना है एस टी आर के ऊपर considering it as not null, वो आप लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि सी लेट फंक्शन जो है आगे जाके आप पढ़ोगे, मतलब मैं सिखाऊंगा इस सीरीज़ के अंदर लैम्बडा फंक्शंस में कि लेट के अंदर आपको नॉट नल वैल्यूज़ ही मिलती है। तो अगर एस टी आर नल नहीं है तो उसके ऊपर आपको जो भी ऑपरेशन करना है आप इस लोकल स्कोप या इस पर जो कर्ली ब्रेसेस है इसके अंदर लिख सकते हो। तो यहाँ पे print L N it dot length, it से रेफरेंस किसका ले रहा है, इट यानी एस टी आर, तो इट डॉट लेंथ यानी string dot length. Okay, so अगर ये वो नल नहीं है तो वो लेट के अंदर आएगा और आपको जितने भी ऑपरेशंस करने हैं वो आप लेट के अंदर लिख सकते हो। तो एक लोकल स्कोप है। तो अगर आपको मल्टीपल ऑपरेशन करना है तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, सेफ कॉल लगा के फिर लेट के अंदर आपको जितने भी ऑपरेशंस करने हैं वो डिफाइन कर सकते हो। ओके, सो ये एक तरीका है। अब आई होप आपको नल सेफ्टी का पूरा कॉन्सेप्ट जो है अच्छी तरह से समझा होगा। अगर कोई भी डाउट है आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। That's it for today, thank you.